Hello everyone, let's start with question number 1. So it says you find your mass to be 42 kg on a weighing machine. Is your mass more or less than 42 kg? तो होता क्या है यार कि जब भी हम weighing machine को यूज़ करते हैं तो वो एक मशीन है जिससे कि हम वेट जान सकते हैं अपनी बॉडी का, तो वो कैलिब्रेटेड मास शो करते हैं। कैलिब्रेटेड से मतलब है कि हमें एग्जैक्ट नहीं पता चलता कि कितना मास है, आसपास का पता चलता है। तो होता क्या है कि जब हम ख-, आ, मशीन पे खड़े होते हैं to find out the weight, तो होता क्या है कि हमारी बॉडी फोर्स लगाती है नीचे की तरफ और आसपास की जो हमारी एयर है वो ट्राई करती है to make upthrust. Upthrust क्या होता है? फोर्सेस वो भी क्रिएट कर रही है। तो ऊपर से भी फोर्स लग रहा है, नीचे से भी फोर्स लग रहा है, इस वजह से there is, uh, there is some slight change in the weight. Weight में थोड़ा सा चेंज दिखेगा आपको। तो हमारा जो मास आता है वो एग्जैक्ट मास नहीं बताता, इसी वजह से, क्योंकि ऊपर की फोर्स और नीचे की फोर्स कैंसिल आउट हो रही है। तो अपवर्ड फोर्स को हमें पता है कि बायंट फोर्स भी बोलते हैं, तो थोड़ा सा हमारा जो बॉडी मास होता है वो चेंज हो जाता है। सो, अब उन्होंने पूछा है कि वो ज़्यादा होगा या कम होगा। तो मास जो होता है वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है, जो हमारा कैलिब्रेटेड मास आता है उससे थोड़ा सा ज़्यादा होगा, बिकॉज ऑफ दिस रीज़न कि हमारी बॉडी ऊपर से फोर्स लगा रही है कुछ और नीचे से अपथ्रस्ट कॉज हो रहा है बाय एयर, तो इस वजह से थोड़ा सा स्लाइट चेंज आ जाता है आपके वेट में। So therefore there must be some more mass as compare to 42 kg. So this is how you can answer the question, this question, and this is very easy to answer. Thank you for watching this. Have a great day.